अब आगे बाइबल कहती है कि जिन जिन लोगों ने सात साल के महाक्लेश काल में जो इब्राहिम के वंश से पैदा हुए, एंड then एलिया और मूसा की गवाही के बाद में जिन लोगों ने यीशु पर विश्वास किया जिससे कि आदम के पाप क्षमा किए जाएं, एंड then फिर बाइबल की प्रतियों में से उन्होंने उन आज्ञाओं को जो बाइबल में उनको जीवन में आचरण में अपनाए जाने के लिए कही जाती हैं, उन्होंने मानना शुरू किया। और इस कारण से वे लोग, अब यहां पर मात्र यहूदी लोग नहीं हैं, यहां मात्र इब्राहिम के वंशज में पैदा होने वाले लोग मात्र नहीं हैं, परंतु ये उपकार संपूर्ण सृष्टि को मिली है, जिसमें से विशेष रीति से इजरायली, एंड then इसके बाद आसुरी, एंड then इसके बाद मिस्री, जिसको आप यशायाह की किताब में देख सकते हैं। बुक ऑफ आइज़िया मैं आपके लिए निकाल दूं तो ज्यादा अच्छा होगा। यशायाह की किताब है और उसका शायद उन्नीसवां अध्याय, यस उन्नीसवां अध्याय और उसके तेईसवें पद में लिखा है। चौबीस में से सीधा पढ़ लेते हैं। उस समय इज़राइल, मिस्र और अशुर तीनों पृथ्वी के लिए आशीष का कारण होंगे। इसका मतलब है इब्राहिम से सारा के रास्ते उत्पन्न संतानें जो इजरायली हो गए, और इब्राहिम के रास्ते हाजिरा की संतानें जो इस्माइलीज या असुरी हो गए, और तीसरा मिस्री। ये जो तीन कौम के लोग हैं, इन्हें एलिया और मूसा की गवाही पर विश्वास हो जाएगा और वे यीशु को पाप क्षमाकर्ता के रूप में स्वीकार कर लेंगे। और अगली सीढ़ी में ये लोग प्रभु की आज्ञाओं के पीछे चल पड़ेंगे। नंबर वन। नंबर टू, वे लोग जो नए नियम में यीशु के आगमन के पहले विश्वासी बने, परंतु उनका विश्वास मात्र चंगाई था, या तो कब्रस्तान में गड़ जाने के लिए बपतिस्मा लिया था या शादी हो जाने के लिए बपतिस्मा लिया था। वे रह गए। उन्होंने धर्मी होने वाले बात को तो विश्वास में लाया था, परंतु आज्ञा नहीं मानी थी। वे रह गए थे क्योंकि उन्होंने पवित्रता का बहिष्कार किया था। इसलिए संपूर्ण यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले यीशु के दूसरे आगमन में उठाए नहीं जाएंगे, वरन जो पवित्र होगा, क्योंकि तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है, इसलिए तुम भी पवित्र बनो। जी हाँ, और बाइबल हमें यह भी कहती है इब्रानी की किताब में, इसको बंद मत कीजिएगा, इब्रानी की किताब में और उसके यदि मैं आपको शायद दसवें अध्याय से और आगे चलते हैं, बा-, बारहवें अध्याय में, Book of Hebrew chapter 12 and verse 14, चौदह पद, सबसे मेल रखने और उस पवित्रता की खोज में हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि देख नहीं पाएगा। तो जो लोगों ने नए नियम में अर्थात रेप्चरेशन के पहले पवित्रता का खंडन किया है, पवित्रता का बहिष्कार किया है, पवित्रता को वैल्यू नहीं दी है, पवित्रता जो आज्ञा के पालन पवित्र आत्मा के निर्देशानुसार चलने से मिलता है, उसका बहिष्कार किया, वे दूसरे आगमन में उठाए नहीं गए, वे लोग भी रह जाएंगे। तब अपने संगियों को अपने बीच में से उठा लिए जाने के कारण वे पश्चाताप करेंगे और कहेंगे अब हम मान लेते हैं आज्ञा। इन तीन लोगों के साथ वे विश्वासी भी होंगे जिन्होंने यीशु का चमत्कार देखा था, परंतु उनका विश्वास मात्र चमत्कार तक ही सीमित था। वे लोग भी आएंगे और एलिय्याह और मूसा की गवाही से अपने आप को पवित्र बनाने की मनसा में होंगे। और इसके बाद में जिन लोगों ने प्रभु को ग्रहण नहीं किया, चौथी पांचवी जगह में, जो आज भी देखते हैं सब यीशु के विरोधी बन करके और उसके सत्य को अपने लिए यीशु को ईसाई धर्म का गुरु समझ करके उन्होंने अपने प्राणों का मुक्तिदाता ग्रहण नहीं किया, वे भी इस धरती पर सात साल के महाक्लेश काल में रह जाएंगे। तब वे लोग भी कहीं ना कहीं सुना था उन्होंने, क्योंकि बाइबल ये भी कहती है कि जब तक पृथ्वी के हर कोने पर हर जाति के ऊपर सुसमाचार का प्रचार ना कर दिया जाए तब तक अंत नहीं आएगा। इसका मतलब एक एक व्यक्ति को दूसरे आगमन के पहले भी वार्निंग दी जाएगी।
और यदि वे मान गए तो विश्वासी बन गए और पवित्र बन गए तो उठा लिए जाएँगे। और यदि वे लापरवाह रहे और धर्म के अंधेपन में, लोभ के अंधेपन में, लालच के अंधेपन में उन्होंने यीशु के आने से पहले अपने जीवन को राइट फाइट नहीं किया है, वे इस धरती पर रह जाएँगे। पांचवी जगह वे लोग भी होंगे जिसमें से भारी मात्रा में लोग प्रभु यीशु मसीह को इस सात साल के महाक्लेश काल में विपत्तियों के बीच में स्वीकार करेंगे और वे भी परमेश्वर की आज्ञा का पालन करेंगे। ये हैं वे पवित्र लोग। जी हाँ, अब जो जो प्रभु की आज्ञा का पालन करेगा, दोष ना लगाए, लोभ ना करे, झगड़ा ना करे, व्यभिचार ना करे, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का लफड़ा, मोबाइल से परहेज, इस तरीके की परिस्थितियों में प्रभु उन पर उपकार करने पर होगा। पर जे जो जो लोग है पवित्र लोग होंगे, जो प्रभु यीशु मसीह को मानेंगे, उसकी आज्ञा का पालन करेंगे, उसमें सबसे बड़ी आज्ञा यह होगी कि पशु की पूजा नहीं करना, पशु का निशान नहीं लेना, न हाथ में न माथे पर। तब निशान नहीं लेने के कारण से उनको टॉर्चर किया जाएगा, उनको सताया जाएगा, उनको तकलीफ दी जाएगी, उनको जेल खाने में डाला जाएगा और प्रतिदिन एक उंगली काटी जाएगी कि अभी भी लौट जाओ, फिर दूसरी उंगली काटी जाएगी दूसरे दिन, अभी भी लौट जाओ, फिर तीसरी उंगली काटी जाएगी, तड़फा तड़फा करके मारा जाएगा। धीरज इसी में है, क्योंकि आपने अनुग्रह के काल का, को ठुकराया है। अब आप इस कष्ट को यदि सहने को तैयार हैं, यदि आप मरने के समय तक आज्ञा के पालन और परमेश्वर की, के ऊपर यीशु मसीह पर विश्वास करने के लिए तैयार हैं, तब अंत आपका यह होगा कि एट लास्ट वे आखिरी में गर्दन कलम करेंगे। और यदि आप मृत्यु के समय तक विश्वास योग्य रहे और आपने ना तो पशु की पूजा की और ना ही पशु का अंक हाथ में और माथे पर लगाया, तब तो आप शहीदों की लिस्ट पर आ गए। और जो प्रभु की आज्ञा का पालन करते करते शहीद हो गया, उस व्यक्ति का उद्धार निश्चय है, सात साल के महाक्लेश काल में भी। सो अभी तक यीशु मसीह नहीं आए हैं, तो हम आपको सलाह देते हैं, आप सात साल के महाक्लेश काल में उद्धार पाने की गुंजाइश वाले रास्ते पर सपना ना देखें कि मान लो अभी नहीं गए तो बाद में चल पड़ेंगे, परंतु बाद में जो कष्ट होगा, जो कीमतें देनी पड़ेंगी, वो बड़ी भयानक होगी। इसलिए हम आपको आज सलाह देते हैं कि जब पवित्र आत्मा तुम्हारी आज्ञा के पालन में मदद करने तैयार है तो मान क्यों नहीं लेते हो और आसानी से यीशु के साथ उठा क्यों नहीं लिए जाते हो? <clears throat> बाद में बहुत कठिन हो जाएगा।